हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने बहुत ही टेस्टी आलू और बेसन के चटपटे रोल्स बनाए हैं। ये बहुत जल्दी बन जाते हैं और खाने बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। जब भी आपका कुछ चटपटा हल्का फुल्का खाने का मन कर रहा है तो आप इनको बना के खा सकती हैं। आप इनको बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकती हैं, आप इनको सुबह ब्रेकफास्ट में बना सकती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हम सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और ये मैंने यहाँ पर एक कटोरी बेसन लिया है, बेसन इसमें डालेंगे और दो चम्मच हम इसमें चावल का आटा डालेंगे। चावल के आटे की जगह आप इसमें कॉर्नफ्लोर भी डाल सकती हैं या आप इसको पूरी तरह से स्किप भी कर सकती हैं। एक तिहाई चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे, आप इसकी जगह लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकती हैं। एक तिहाई चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच नमक डालेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक पतला बैटर बना के तैयार कर लेते हैं। ध्यान रहे कि इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, तो हमें बिल्कुल इस तरह की कंसिस्टेंसी का इसका बैटर बनाना है, बिल्कुल पतला। ये बैटर हमारा बन गया है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो उसके लिए हम गैस ऑन करके कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम आधा चम्मच ऑयल डालेंगे। बहुत ज़्यादा ऑयल हमें इसमें नहीं डालना है। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है तो अब हम इसमें आधी चम्मच राई डालेंगे और राई को थोड़ा सा तड़का लेते हैं। अब हम इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, थोड़ा सा अदरक और लहसुन जिसको मैंने इस तरह से ग्रेट कर लिया है, इनको इसमें थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं और एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। और अब हम प्याज को जब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। और ये प्याज का कलर चेंज हो गया है तो ये मैंने यहाँ पर थोड़े से गाजर ले लिए हैं बारीक कटे हुए, ये इसमें डाल देते हैं और गाजर को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देते हैं। और थोड़े से बारीक कटी हुई मैंने यहाँ पर ये शिमला मिर्च ले ली है, ये इसमें डाल देते हैं। सब्जियां आप अपने हिसाब से इसमें कोई भी ऐड कर सकती हैं, कोई भी आप इसमें हटा सकती हैं। अब हम इसको तीन से चार मिनट के लिए कवर करके पका लेते हैं ताकि सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। और ये सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं। जो अब हम जो, जो बैटर बना के रखा है उसको हम इस तरह से चम्मच से हिलाते हुए इसमें डाल देते हैं। और अब हम बैटर को जब तक पकाएंगे जब तक ये जमने की कंसिस्टेंसी में ना हो जाए, यानी कि थिक ना हो जाए। और गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है और मीडियम फ्लेम पे ही हम इसको पका लेंगे। और ये देखिए अभी मुझको मुझको दो मिनट ही हुए हैं और ये अच्छे से थिक होता जा रहा है। तो इसी तरह से हम इसको और थिक कर लेंगे। और तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकती हैं ये कढ़ाई भी छोड़ने लगा है, यानी कि जमने की कंसिस्टेंसी में हो गया है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं।
और ये बैटर अच्छे से ठंडा हो गया है। हमें इसको बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा गुनगुना ही रखेंगे। और ये मैंने यहाँ पर दो बॉइल्ड आलू ले लिए हैं। अब एक मेसर की सहायता से आलूओं को इसमें अच्छे से ग्रेट कर देते हैं। आप चाहें तो आलूओं को अच्छे से मैश भी कर सकती हैं। और थोड़ी सी हम इसमें धनिए की पत्तियाँ डाल देते हैं। और इनको अच्छे से हम हाथ से मिला लेते हैं और एक डो की तरह बना के तैयार कर लेते हैं। और ये मैंने इसको डो की तरह बना लिया है तो अब हम हाथ पे थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे और इसमें से हम थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेंगे लेंगे और इस तरह से हाथ से दबाते हुए हम इसको गोल आकार दे देंगे। आप चाहे तो सिलेंडर आकार में बना सकती हैं, आप चाहे तो टिक्की टाइप में भी इनको बना सकती हैं। तो इस तरह से हम सारे रोल्स को बना बना के तैयार कर लेंगे। तो ये मैंने यहाँ पर सारे रोल्स को बना लिया है। आप चाहे तो इनको ऐसे ही खा सकती हैं, बट हम इनको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो उसके लिए मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई में ऑयल को गर्म करने की रख दिया है। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है तो अब हम इसमें अपने रोल्स डालेंगे। तो एक बार में जितने आ जाएँ आप उतने डाल दें और गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही हमें इनको सेकना है। तेज़ आंच में इनको हम सेकेंगे तो ये जल जाएँगे। और ये नीचे से सिक गए हैं तो अब हम इनको पलट देते हैं और इनको हम दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेते हैं। और ये रोल्स अच्छे से गोल्डन ब्राउन के हो गए हैं तो अब हम इनको निकाल लेंगे। ये देखिए कितना ही इनका अच्छे से कलर आ गया है। तो इस तरह से हम इनको झड़ाते हुए निकालेंगे ताकि इनका एक्स्ट्रा ऑयल इसमें से निकल जाए। तो इसी तरह से हम बाकी के बचे हुए रोल्स भी सेक लेंगे। तो इनको भी हम दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेते हैं। और ये रोल्स भी हमारे सिक गए हैं तो अब हम इनको भी निकाल लेते हैं। देखिए कितने ही अच्छे लग रहे हैं देखने में। तो आप इनको टमाटो सॉस या हरी चटनी के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।